हेलो एवरीवन, आप सभी को हमारा छोटा सा प्यारा सा सुबह सुबह का गुड मॉर्निंग। तो आप सब कैसे हैं? I hope आप सब अच्छे ही होंगे, बहुत खुश होंगे। तो इसी तरह खुश रहिए और मस्त रहिए।
जय हो जय हो। जय जय। लो आरती शिवाय आओ पास में आओ। दूर से दोनों हाथ से लो, दोनों हाथ, दोनों हाथों से। हाँ और लो, इधर आके लो, इधर। और लो, ऐसे। जय हो, जय भोले बाबा पार्वती माता की जय हो। सभी लोग आरती ले लीजिए, जय कर लीजिए भगवान जी की। हेलो गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब लोग? आप सबका हमारे चैनल में स्वागत है, आपका अपने चैनल में स्वागत है, आपका ही चैनल है, इसको इसी तरह सपोर्ट करते रहिए। और अभी अभी मैं नहा करके आ गई हूँ, अभी ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, थोड़ा ही हुआ है। और आज है बृहस्पतिवार, तो इस वजह से कपड़े वगैरह तो धुले नहीं गए हैं। कपड़े मैंने कल ही धुली थी, शाम को मशीन लगाई थी। और बाकी आज बनने जा रहा है डोसा, और अगर बच्चे बोलेंगे तो इडली भी बनेगी। देखती हूँ, वैसे सिर्फ आरोही को पसंद है और किसी को इडली नहीं पसंद, कोई नहीं खाता, सब डोसा खाएंगे। तो आलू वगैरह मैं बॉयल करने जा रही हूँ, सब्जियाँ वगैरह मैंने नहाने से पहले ही काट के रख ली थी, अभी बनाने जा रही हूँ डोसा। रात में उसका बैटर मैंने गला दिया था। और आप सबकी दिवाली की सफाई चल रही होगी है ना, इसलिए आप सब लोग बहुत ज़्यादा बिजी होंगे। तो मैंने सोचा इतने बिजी हैं तो मैं आप सबको डोसा बना के खिला देती हूँ। और पता है, जब कभी सफाई कर रहे हो या कुछ मतलब बहुत ज़्यादा बिजी हो, तो अगर कोई कुछ बढ़िया बढ़िया सा लेके आ जाए मार्केट से, या फिर घर में ही कुछ अच्छा सा कोई और बना दे और खिला दे, तो बहुत ज़्यादा मज़ा आती है। तो वो मज़े मैं आपको देने वाली हूँ, ठीक है। तो चलिए फिर जल्दी से लेट ना करते हुए बनाते हैं डोसा। और ये देख रहे हैं लिपस्टिक का कलर अच्छा लग रहा है ना, बिल्कुल मतलब बहुत ज़्यादा ना डार्क पिंक है और मतलब पिंक और रेडिश मिक्स है। और बस इसकी फ्रेगनेंस मुझे थोड़ी सी कम अच्छी लगी, जो कि मैंने वहाँ जलगांव जब गए थे ना, जब डी मॉल डी मॉल, तब वहीं से उधर से ही लेके आए। लेकिन मैं जल्दी जल्दी में ना इसकी फ्रेगनेंस चॉकलेट वाली है, जो कि मुझे पसंद नहीं है बिल्कुल भी। इस चॉकलेट तो बिल्कुल मुझे अच्छी नहीं लगती है, खाने में भी चॉकलेट नहीं अच्छी लगती है और लगाने में भी नहीं अच्छी <laughs> लगती। लेकिन जाने दो, अब आ गई है, इतनी महंगी है तो फिर लगानी पड़ेगी। फिर कई बार होता है ना, कोई चीज़ महंगी होती है तो फिर हमको, हम उसको इस तरह से वेस्ट नहीं कर सकते। तो अभी मेरी भी दिवाली की सफाई चली रही है, किचन मेरा वो कंप्लीट हो चुका है। और बच्चों का रूम मैंने अभी मतलब आठ दिन पहले ही मेक ओवर किया था और सफाई वगैरह सब कर ली थी, तो मुझे बच्चों का रूम करना नहीं, अपना बस ये बेडरूम करना है मुझे और हॉल करना है, दो चीज़ें करनी है। जिस जो बस वही हो जा रहा है ना। आज देखिए बृहस्पति हो गया, कल थोड़ा सा उधर प्रॉब्लम चल रही थी तो मन नहीं किया कुछ भी करने का। थोड़ी खुद की होता ना, जब अगल बगल या कोई स्ट्रेस कुछ इस तरह की प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है तो बस कुछ चीज़ में मन नहीं लगता, मन सारा उधर ही रखा रहता।
मैंने सोचा जान दो, एक दो दिन बाद ही करेंगे आराम से, अभी कोई जल्दी नहीं है। और अभी आ रहा है करवा चौथ तो किसकी किसकी करवा चौथ की तैयारी हो चुकी है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मेरी तो अभी थोड़ी हो गई है, थोड़ी नहीं हुई है। साड़ी वगैरह फॉल पिको के लिए दिया हुआ है और मतलब ब्लाउज सिलने के लिए गया है, उसी दिन सुबह मिलेगा तो साड़ी ही पहनूँगी बस, <laughs> है ना? तो साड़ी ही अच्छी लगती है मुझे, साड़ी बहुत पसंद है, सही बताऊँ आपको। तो तैयारी ऐसे ही हो गई है और इधर देखिए मिरर लगा हुआ है तो थोड़ा सा दिख रहा है बार बार मुझे डिस्टर्ब कर रहा है ये बस और कुछ नहीं। तो चलिए जल्दी से बनाते हैं डोसा फटाफट से और लेट नहीं करते हैं आपके साथ में। वैसे डोसे की रेसिपी हमारे चैनल में फुल रेसिपी पड़ी हुई है, आप चाहें तो वहाँ जा कर के चेक कर सकते हैं। और सिवाय मेरे पीछे घूम रहा है, पता है आपको सिवाय को टैब चाहिए और टैब है नहीं, टैब गया, टैब नहीं मिलेगा इनको, कुछ भी हो जाए, है ना। तो चलिए ठीक है, बने रहिए वीडियो में आप इसी तरह।
सब्जियाँ वगैरह मैं काट के ही गई थी नहाने, और मैं ज़्यादातर करती हूँ कोशिश कि यार आटा लगाना है या सब्जियाँ वगैरह काटना है तो मैं नहाने से पहले ही कर लेती हूँ। तो क्या है ना, नहा के आओ तो थोड़ा सा फ्री टाइम मिल जाता है, फिर आप आराम से बाकी आगे के काम कर सकते हैं, कोई जल्दी नहीं मचती है, ये हो जाता है बस। तो इधर दूध दूध हो चुका है और मैंने आलू रख दिए हैं बॉयल होने के लिए, क्योंकि डोसा बनने जा रहा है मसाला डोसा, तो उसके लिए आलू तो बॉयल करने होंगे। और सब्जियों में मैंने लौकी, गाजर और एक बैगन और थोड़ा सा गोभी और मतलब यही दो चार सब्जियां थी घर में, तो वही फिर मतलब उन्हीं को मैंने वो कर लिया है, कट कर लिया है। और ये देखिए सांभर हमारी बन रही है। इसमें मैंने राई और खड़ी लाल मिर्च और प्याज से तड़का दे दिया है और बाद में डाल दिए हैं टमाटर। उसके बाद ये बेसिक मसाले नॉर्मल जो डालते हैं वो डाल देंगे और सांभर मसाला हम बिल्कुल लास्ट में डालेंगे ताकि उसका मतलब जो खुशबू है उसकी अच्छी बनी रहे। उसके बाद हमने इसमें डाल दिया है सब्जियां और इन सब चीज़ों को एक दो मिनट के लिए ऐसे ही अच्छे से पकाएंगे ताकि मतलब उसका अच्छा फ्लेवर आ जाए। उसके बाद पानी डाल के उसको दाल भी डाल दी है मैंने, दाल डाली है थोड़ी उड़द की और थोड़ी तुअर दाल। और उसके बाद ये हमारी स्टफिंग तैयार हो रही है, जो आलू का मसाला होता है वो तैयार कर रहे हैं। तो इसमें कड़ी पत्ता और और पता है सांभर में मैं कड़ी पत्ता डालना भूल गई थी, तो मैंने बाद में डाल दिया। मैंने कहा कोई नहीं, बॉयल ही होना है तो अच्छे से बॉयल हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं मतलब कुकर का ढक्कन लगा नहीं पाई थी और मेरे माइंड में आ गया था, तो फिर मैंने ऊपर से धुल के डाल दिया और वो सीटी लग गई। उसके बाद ये बनाई है मैंने नारियल की चटनी। तो नारियल था मेरे पास और उसमें थोड़े से चने डाले और चीनी हल्की सी, ज़रा सा दही और बस ये पीस दिया है अच्छे से। और उसके बाद ये देखिए नमक हल्का डालेंगे उसमें, चटनी में बहुत तेज़ नमक नहीं डालना है। और इधर हमारी सांभर भी बनकर तैयार है, तो अब हम डाल देंगे इसमें सांभर मसाला। और हाँ, इसमें एक बहुत ज़रूरी चीज़ है जो कि आप ज़रूर डालिएगा, इमली का पानी। इमली को गलाने के बाद उसका पानी निथार लीजिएगा और उसको ज़रूर डालिएगा। तो ये देखिए हमारा मसाला डोसा बनकर तैयार है।
तो इस लाजवाब रेसिपी के लिए एक लाइक तो बनता है। अगर आपको हमारी रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप लाइक ज़रूर करें, बिना लाइक किए हुए बिल्कुल भी मत जाइएगा। और अगर आप हमारे वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब करिएगा। तो ये देखिए लाजवाब डोसा बनकर तैयार है, जो कि आपके लिए मैंने पेश किया है। आप इसको खाइए और इन्जॉय करिए।
तो ये लीजिए, हमारा डोसा बनकर तैयार है और आप लोग भी आ जाइए खाने के लिए, क्योंकि सफ़ाई कर कर के सभी लोग दिवाली में थक चुके होंगे तो इसलिए डोसा खाइए और उसके बाद खूब अच्छी अच्छी सी शॉपिंग करिए और एंजॉय करिए, है ना? तो डोसा हमारा बन चुका है और बच्चों को मैंने दे दिया है ना, बच्चे बोल रहे बहुत अच्छा बना ये देखिए, खाइए आप भी। और हाँ आपको हमारी रेसिपी हमारे वीडियोस कैसे लगते हैं, ये आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। और हाँ लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। और अगर आप हमारे वीडियो को फ़र्स्ट टाइम देख रहे हैं तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि हमारे वीडियो आपके पास समय से आ सके, उनके नोटिफिकेशन। तो आप आइए हमारे साथ एंजॉय करिए और भी अभी हमारे वीडियो में आपको आगे बहुत कुछ मिलेगा तो आप कंटिन्यू फुल वीडियो वॉच करिएगा। ठीक है तो चलिए डोसा खा
तो ये लोग डोसा खाते जा रहे थे और मैं बना बना के देती जा रही थी, क्योंकि ये ऐसी चीज़ है ना कि गरम ही गरम अच्छा लगता है और उसके बाद फिर मैंने जब खाया ना तो इन्होंने बनाया है। मतलब मैं फैला दे रही थी क्योंकि इनको फैलाना नहीं आता और सेकते बहुत अच्छा है, पूरा घी डाल डाल के मुझे मोटा कर दे रहे हैं, घी खिला खिला के। उसके बाद मेरा डोसा हो गया है, खाना पीना हो गया और मेरे किचन क्लीनिंग भी हो गई, बर्तन भी धुल गए और थोड़ी देर मैंने रेस्ट किया है लगभग आधे घंटे के लिए। बस मौज मस्ती की, बैठे बच्चों के साथ बातें आते की इनसे। उसके बाद मैं ये कर रही हूँ DIY और इनको जाना है ड्यूटी तो ये अपना सो रहे हैं और मेरा ये काम चालू है। तो मैं ये ये सारे काम मैं दोपहर में ही करती हूँ क्योंकि सिवाय मेरा परेशान करता है तो उसको कुछ खेलने के लिए बता देती हूँ या फिर मतलब इधर उधर हो जाता है दूसरे रूम में तो फिर मैं ये अपना काम कर लेती हूँ आराम से। तो ये जो आप पैड देख रहे हैं, ये पैड कोई विशेष पैड नहीं है, ये मतलब जो हमारे यहाँ घर में केक आता है, अगर हम गोल केक लेते हैं तो गोल नीचे सीट मिलती है ना लगी हुई, और या फिर हम चौकोर लेते हैं तो ये मतलब ये सारे केक के पैड हैं जो कि मैं कई दिन काफ़ी टाइम से स्टोर कर रही थी, जैसे बच्चों का बर्थडे हुआ, घर में कुछ एनिवर्सरी प्रोग्राम वगैरह हुआ तो हमारे सबके घर में केक आता है। तो उसी में मैंने ये रू, ये लगा दिया है, सुतली लगा दी है साइड से फेविकोल की मदद से, और ये इसके ऊपर मैंने लगा दिया है चार्ट पेपर छोटा वाला, और कलरफुल आप चाहें तो आपके पास वाइट पेपर हो तो वो कर दीजिए, उसके बाद ऊपर से आप कलर कर लीजिए। लेकिन मेरे पास ये कलरफुल बच्चों के रखे हुए थे तो मैंने उसी का इस्तेमाल किया। तीन मैंने इस तरह से पैड बनाए, उसके ऊपर मैंने इस तरह से लिख दिया है। देखिए कितना सुंदर आहार ही औषधि है। तो ये बिल्कुल सत्य है। जब कभी हम किचन में कुछ ऐसी चीज़ें लगाते हैं जो किचन में जाते ही हमें अच्छा लगे तो बहुत अच्छा लगता है। उसके बाद हमारा जूस बन रहा है, अभी शाम के बज रहे हैं साढ़े पाँच।
तो फिर हम आपसे मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप जूस पी लीजिए, ठीक है? जूस हमारा बनकर तैयार है और मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तब तक के लिए bye, good night, take care.